नमस्कार दोस्तो ग्यानी स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत सावत है दोस्तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो निम्बू पानी होता है वह आपके लिए नुकसान दायक भी हो सकता है ऐसा क्यों? दोस्तो वैसे तो निम्बू पाने पीना सेहत के लिए बहुत अच्छा माना जाता है यह हमारे स्वास्त के लिए बहुत अच्छा होता है लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके लिए निम्बू पाने बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है और यदि वो लोग निम्बू पानी या निम्बू का सेबन करते हैं तो उनके स्वास्त पर काफी प्रभाव पढ़ सकता है दोस्तो इस वीडियो में हम ऐसे ही उन चार लोगों के बारे में बात करेंगे जिनके लिए निम्बू पानी बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता दोस्तो ऐसे लोग जिनने ऐसेडिटी की प्रॉब्लम है उन्हें निम्बू पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि इससे उनके सरीर पर नुक्सान हो सकता है क्योंकि दोस्तो निम्बू जो होता है वैं ascetic होता है और इससे acid reflection हो सकता है जिससे उनके पेट पे काफी प्रभाव पढ़ सकता है दोस्तो दूसरे वे लोग जिनको पेट में ulcer की problem है उनके लिए भी निम्बू पानी अच्छा नहीं होता है इस से ऐसा हो सकता है कि जो व्यक्ति अलसर से पेड़त है उसके पेट में दर्थ और जलन हो जाए और दोस्तों ऐसे लोग जिनके दाथों में प्रॉब्लम हैं जिनके दाथोगा्ष सेंसिटिव हैं उन्हें भी निम्बू पानी का सेवन नहीं करना चाहिए इससे उनके नांत कमजोर हो सकते है और उनके नांतों की जो problem है वे भी बढ़ सकती है वहीं दोस्तो ऐसे लोग जिनने urine related problem है उन्हों को भी निम्बू पानी का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि जो लोगों को यूरिन की प्रॉबलम होती है उन्हें यूरिन बार बार जाना पड़ता है और निम्बू पानी पीने से भी यूरिन बार बार जाना पड़ता है तो ऐसे लोग जिन्हें यूरिन की प्रॉबलम होती है उन लोगों को भी निम्बू पानी नहीं पीना चाहिए तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि यह चोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी इसी तरह की और जानकारियों के लिए आप मेरे चनल को सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए साथ वेल आइकन को दबाईए ताकि आने वाले वीडि